बीती रात्वी तेज आंदी और बारश के साथ ओला ब्रेश्टी ने किसानों की फसल को नश्ट कर दिया है जिसके बाद अब गरीब किसान दाने दाने को मौताज होते नजर आ रहे हैं मौरानीपूर तैसिल छेतर के ग्राइमर छेतरों में रात में हुई तेज बारश के साथ ओला ब्रेश्टी से किसानों के खेतों में रखी कटी हुई फसल नश्ट हो गई किसानों पर कुदरत ने ऐसा कैर बरसाया कि उसकी दिन रात की महनत से ओगाई फसल नश्ट हो गई किसानों ने खुले आसमान के नीचे दिन रात जाकते हुए फसल की रखवाली की थी लेकिन कुदरत के बे-मोسم वारिश के बाद अब किसान खुन के आसू रोता दिख रहा है अब ऐसे में किसान के पास अपनी किसमत पर रोने के अलावा कोई चारा नहीं बचा इतनी मैनत करने के बाद कुछ किसानों के हाथ में तो अन्न का एक दाना भी नहीं बचा मोरा निपर के ग्राम मैलोनी के किसानों ने वताये कि वह अपने परिवार के साथ खेतों में खड़ी फसल को काटने के बाद त्रेसिंग के इंतजार में बैठे थे लेकन बारेस से उनकी फसल का काफी नुकसान हो गया है और अब उन्हें ना के बराबर ही मैनत का फल मिल पाएगा अंत की उन्हें नुकसान होगा महलत से पहला ऑफसल कियदि आपको आपने काटी मैं नुकसान होगा गया मालब फसल ङूल्जी इसमें आदा मिल पाएगी जो पूरी सब्लिई थी वह आदी मिल पाएगी कितने मिल पावाट इतने बीकार होगे इतने वज़े पानी बरसा था यह जो जो दो कल देने की तो बसना पर रात में आज रात वावावाशा आध बर बरसा को कल देने के महुराने पर से रभी परियार की रिपोर्ट